मेरे चैनल पर एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन और स्वागत है। ये वीडियो मैं आपके लिए शेड्यूल ऑफ़ डायमेंशन का लेके आया हूँ। इसमें मैंने सेक्शन के, यार्ड के, लेवल क्रॉसिंग के और विभिन्न नई जानकारियों को दिखाया है, जो परीक्षा के साथ साथ मेरे उन सभी एसएससी जेई जो फ़ील्ड में या कंस्ट्रक्शन में काम करते हैं, उनके लिए बहुत लाभकारी है। मेरा वीडियो अंत तक देखें।
शेड्यूल ऑफ डायमेंशन आयामों की अनुसूची, शॉर्ट में इसे एसओडी भी कहते हैं। ये एक वीडियो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। इस स्लाइड में मैंने शेड्यूल ऑफ डायमेंशन के बारे में थोड़ा सा बताया है और शेड्यूल ऑफ डायमेंशन एसओडी की विशेष जानकारियाँ वीजी ट्रैक के लिए मैं आपको दे रहा हूँ। शेड्यूल ऑफ डायमेंशन आयामों की अनुसूची, इसको शॉर्ट में हम एसओडी कहते हैं। रेलवे बोर्ड के द्वारा एक सर्कुलर 735W 1922 के माध्यम से एक शेड्यूल जारी किया गया। इसमें न्यूनतम, अधिकतम और अनुशंसित डायमेंशन, मिनिमम, मैक्सिमम और रिकमेंडेड डायमेंशन जो गेज 1676 भारत में चलता था उसके लिए दिए गए थे, और कुछ डायमेंशन जो पहले शेड्यूल 1913 में थे उनमें सुधार किया गया। फिर सर्कुलरों के माध्यम से समय-समय पर सुधार किया गया। पहले नाप एफपीएस और एमकेएस दोनों में थे, मतलब फुट पाउंड सेकेंड और मीटर किलोग्राम सेकेंड दोनों में थे। वर्तमान में शेड्यूल ऑफ डायमेंशन को 2004 में संशोधित करके रीप्रिंट किया गया। इसमें एफपीएस को हटाकर सिर्फ अब माप को मैट्रिक आब्लिक एमकेएस में किया गया है। इसके दो भाग हैं, schedule one, schedule two. Dimension schedule one को दो वर्गों में वर्गीकृत किया गया है, जैसे कि निम्न है। ए वर्तमान कार्य एग्जिस्टिंग वर्क, बी है नए कार्य न्यू वर्क। ए वर्तमान कार्य एग्जिस्टिंग वर्क में वो कार्य हैं जो एसओडी 2004 जारी होने के पहले के हैं। बी नए कार्य न्यू वर्क, नए निर्माण, नई लाइन, स्ट्रक्चर को जोड़ना, डबलिंग, ट्रिपलिंग और गेज परिवर्तन है। टर्नआउट शिफ्टिंग, साइडिंग को बढ़ाना इसके अंतर्गत नहीं आता है।
शेड्यूल ऑफ डायमेंशन एसओडी की विशेष जानकारियाँ ब्रॉड गेज ट्रैक के लिए नंबर वन है ट्रैक की दूरी स्पेसिंग ऑफ ट्रैक का है न्यूनतम दूरी ट्रैक सेंटर से सेंटर सीधे ट्रैक में। नंबर वन है वर्तमान कार के लिए four two six five M M. Number दो नए कार आब्लिक वर्तमान कार के साथ जुड़ने वाले कार five three double zero M M होती है। इस चित्र में हम आपको ट्रैक सेंटर नापने का तरीका दिखा रहे हैं। जब टेप को हम एक लाइन के गेज फेस में रखेंगे तो दूसरी लाइन के भी गेज फेस में रखते हैं, और यदि हम नॉन गेज फेस में रखते हैं तो दूसरी लाइन के नॉन गेज फेस में रखेंगे। यही ट्रैक सेंटर नापने का आसान तरीका है। नंबर दो कर्व रोमन वन है न्यूनतम कर्व की रेडियस ब्रॉड गेज में 175 मीटर होगी। नंबर दो अधिकतम डिग्री कर्व की 10 डिग्री होगी। नंबर थ्री पुल ब्रिज नंबर वन रोमन है चैनल स्लीपर की न्यूनतम लंबाई 2440 mm होगी। नंबर दो पुल पर जोड़ के चैनल स्लीपरों के बीच की क्लियर दूरी इससे अधिक नहीं होना चाहिए 200 mm। नंबर तीन है नए निर्माण कार रीगर्डरिंग के कार में दो स्लीपरों के बीच की क्लियर दूरी इससे अधिक नहीं होना चाहिए 450 mm। नंबर चार है रेल रोमन वन है कर्व में लगी चक्रेल का न्यूनतम क्लियरेंस 44 mm होगा। नंबर दो कर्व में चक्रेल बांधेंगे जब कर्व की रेडियस इतनी या इससे कम होगी 218 मीटर। नंबर थ्री है कर्व में चक्रेल बांधेंगे जब कर्व की डिग्री इतनी या इससे अधिक होगी 8 डिग्री या उससे अधिक। नंबर पाँच है समपार oblique level crossing Roman one है समपार की चक्रेल का न्यूनतम क्लियरेंस 51 mm है। नंबर दो समपार की चक्रेल का अधिकतम क्लियरेंस 57 mm है। नंबर थ्री समपार की चक्रेल में व्हील फ्लैंज के लिए रेल रेवल से न्यूनतम गहराई क्या होगी 38 mm। ये चक्रेल क्लियरेंस नापने का गो नो गो गेज है जो चक्रेल को स्लैक या टाइट बताता है। इस चित्र में गो नो गो गेज से चक्रेल का क्लियरेंस नापते हुए दिखाया गया है। इस चित्र में स्केल से समपार फाटक की चक्रेल को नापते हुए दिखाया गया है। इस चित्र में स्केल के द्वारा चक्रेल की गहराई को व्हील फ्लैंज के लिए नापते हुए दिखाया गया है। नंबर छह tunnel through girder semi girder पुलों के ट्रैक सेंटर से सेंटर की न्यूनतम दूरी। नंबर वन वर्तमान लाइनों में existing line double four ninety five M M होगी। नंबर दो नए कार या वर्तमान लाइनों के अल्ट्रेशन 4725 mm होगी। नंबर सेवन, फॉर्मेशन की चौड़ाई, फॉर्मेशन ब्रिथ का है फॉर्मेशन की चौड़ाई सिंगल लाइन के लिए। नंबर वन, पुराने भराव एम्बैंकमेंट की न्यूनतम चौड़ाई, मतलब जो एग्जिस्टिंग है फॉर्मेशन 6850 mm। नंबर दो, नए भराव एम्बैंकमेंट न्यू की न्यूनतम चौड़ाई 7850 mm होगी। नंबर तीन, पुरानी कटिंग ओल्ड कटिंग की न्यूनतम चौड़ाई एग्जिस्टिंग वाले की 6250 mm होगी। नंबर चार, नई कटिंग न्यू कटिंग की न्यूनतम चौड़ाई 7850 mm होगी। खा है फॉर्मेशन की चौड़ाई डबल लाइन के लिए। नंबर वन, पुराने भराव एम्बैंकमेंट की न्यूनतम चौड़ाई जो एग्जिस्टिंग में है one two one five zero M M. Number दो, भर, नए भराव एम्बैंकमेंट न्यू की न्यूनतम चौड़ाई one three one six zero M M होगी। नंबर तीन, पुरानी cutting cutting old side drain को हटाकर न्यूनतम चौड़ाई एग्जिस्टिंग की one one five five zero M M है। नंबर चार, नई कटिंग कटिंग न्यू की न्यूनतम चौड़ाई one three one six zero M M होगी। फॉर्मेशन की न्यूनतम चौड़ाई निम्न पर आधारित होगी। नंबर वन, बैलास्ट सेक्शन का साइड स्लोप होगा 1.5 रेशियो वन। नंबर दो, फॉर्मेशन का टॉप स्लोप वन इन थर्टी का होगा। Number three, double line section में ट्रैक सेंटर होगा five three double zero M M. Number आठ, गेज सिधाई और कर्व में। नंबर वन है रोमन का सिधाई ट्रैक और कर्व में रेडियस 350 या उससे अधिक माइनस फाइव से प्लस थ्री एम एम होगा। वन सिक्स सेवन सिक्स सोलह सौ छिहत्तर के हिसाब से वन सिक्स सेवन वन से one six seven nine M M होगा। नंबर दो, कर्व रेडियस 350 मीटर या उससे कम होने पर gauge up to plus ten M M होगा। नंबर नाइन है trolley refuge. Number one Roman का टनल में ट्रॉली रिफ्यूजी के बीच की अधिकतम दूरी 100 मीटर होगी। नंबर दो, पुल पर ट्रॉली रिफ्यूजी के बीच की अधिकतम दूरी का है ऐसे पुल जिनका मेन स्पैन 100 मीटर से कम है तो ट्रॉली रिफ्यूजी 100 मीटर पे होंगे। खा है ऐसे पुल जिनका मेन स्पैन 100 मीटर या उससे अधिक है, प्रत्येक पियर पर ट्रॉली रिफ्यूजी बनेगा। नंबर नौ है पैसेंजर प्लेटफॉर्म पर ट्रैक सेंटर से किसी बिल्डिंग या समांतर फेंसिंग की न्यूनतम हॉरिजॉन्टल दूरी नए कार के लिए आब्लिक वर्तमान कार में अल्ट्रेशन के समय नंबर वन न्यूनतम मिनिमम 6830 mm होगी। नंबर दो अनुशंसित दूरी रिकमेंडेड 12130 mm होगी। अब इसको जो है आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ये आपके लिए बहुत ही उपयोगी है। शेड्यूल ऑफ डायमेंशन की इस स्लाइड में station yard, station gradient, platform, ROB और पॉइंट एंड क्रॉसिंग के बारे में डिटेल में बताया है। Schedule of dimension station yard number one है ट्रैक की दूरी, spacing of track. Roman one है न्यूनतम ट्रैक सेंटर से सेंटर की दूरी सीधे ट्रैक में का वर्तमान आब्लिक एग्जिस्टिंग वर्क के लिए 4265 mm होगी। खा नए कार आब्लिक वर्तमान कार से जुड़ने वाले कार के लिए 5300 mm होगी। नंबर दो है यार्ड का gradient, gradient in station yard. Roman one है नए कार के लिए आब्लिक वर्तमान कार में अल्ट्रेशन के लिए का अनुशंसित या रिकमेंडेड वन इन 1200, खा अधिकतम तेज ग्रेडियंट वन इन 400। नंबर दो है वर्तमान कार एग्जिस्टिंग वर्क के लिए वन इन 400। कोई भी स्टेशन नहीं बनेगा या कोई भी साइडिंग पैसेंजर लाइन से नहीं जोड़ी जाएगी जहां पर ग्रेडियंट वन इन 260 से अधिक तेज होगा। इसके अलावा जहां पर संभव ना हो अनअवॉइडेबल लोकेशंस जैसे घाट सेक्शन वगैरह। नंबर तीन तेज ढलान वन इन 400 से वन इन 260 तक स्वीकृति देंगे सीआरएस। नंबर चार तेज ढलान वन इन 260 से अधिक होने पर स्वीकृति देंगे रेलवे बोर्ड सीआरएस के द्वारा। नंबर तीन प्लेटफॉर्म, रोमन वन है ट्रैक के सेंटर से प्लेटफॉर्म की कोपिंग तक की हॉरिजेंटल दूरी का अधिकतम मैक्सिमम 1680 mm, खा है न्यूनतम दूरी या मिनिमम 1670 mm। रोमन टू है ट्रैक के सेंटर से किसी प्लेटफॉर्म के फेस वाल तक की हॉरिजेंटल दूरी का अधिकतम या मैक्सिमम 1905 mm, खा है न्यूनतम या मिनिमम 1675 mm। रोमन थ्री हाई लेवल यात्री प्लेटफॉर्म की रेल लेवल से ऊंचाई का अधिकतम मैक्सिमम 840 mm, खा न्यूनतम या मिनिमम 760 mm। रोमन चार है मीडियम लेवल यात्री प्लेटफॉर्म की रेल लेवल से अधिकतम ऊंचाई 455 mm। फाइव है रोमन का माल गोदाम प्लेटफॉर्म की रेल लेवल से अधिकतम ऊंचाई 1065 mm।
इस चित्र में ट्रैक सेंटर से प्लेटफॉर्म कोपिंग की न्यूनतम और अधिकतम दूरी, प्लेटफॉर्म की फेस वॉल से ट्रैक सेंटर की न्यूनतम अधिकतम दूरी को तथा हाई लेवल पैसेंजर प्लेटफॉर्म की रेल लेवल से न्यूनतम और अधिकतम ऊंचाई को दिखाया गया है।
नंबर चार, रोड ओवर ब्रिज और foot over bridge ROB oblique FOB का है 25 केबी एसी ट्रैक्शन में न्यूनतम ऊंचाई रेल लेवल से और 1600 mm ट्रैक सेंटर से। नंबर वन रोमन का हल्का ओवरहेड संरचना जैसे फुट ओवर ब्रिज एफओबी तो दूरी होगी इसकी six two five zero M M. Number दो, भारी ओवरहेड संरचना जैसे रोड ओवर ब्रिज या फ्लाईओवर तो इसकी दूरी होगी five eight seven zero M M. Number खा, मुंबई उपनगरीय क्षेत्र में फुट ओवर ब्रिज एफओबी की ऊंचाई 5750 mm है। इसको निम्न कारणों से कम करेंगे। नंबर वन, कॉन्टैक्ट वायर की न्यूनतम ऊंचाई होगी 4800 mm। नंबर दो, कोई भी क्रॉस ओवर एफओबी के नीचे और एफओबी के फेस से 40 मीटर में नहीं होना चाहिए। नंबर थ्री है, कोई भी लेवल क्रॉसिंग एफओबी के फेस से 520 मीटर के दायरे में नहीं होना चाहिए। नंबर चार है, रोलिंग स्टॉक की अधिकतम ऊंचाई को double four two zero M M तक सीमित किया गया है। नंबर पाँच है, ऊंचाई को ऊंची रेल या कैंट में ऊंची रेल से नापा जाएगा। ये करेक्शन स्लिप 22 8 12 17 की है।
इस चित्र में फुट ओवर ब्रिज को दिखाया गया है। 25 केबी एसी में इसकी ऊंचाई रेल लेवल से 6250 mm होती है और मुंबई समरबन में इसकी ऊंचाई 5750 mm होती है।
नंबर पाँच, point and crossing Roman one है का चेकरेल का अधिकतम क्लियरेंस क्रॉसिंग की नोज के सामने 48 mm होगा। खा है चेक रेल का न्यूनतम क्लियरेंस क्रॉसिंग की नोज के सामने 44 mm होगा। ये नाप ट्रैक गेज 1676 mm के अनुसार पीएससी टर्नआउट के अलावा जो टर्नआउट है उनके लिए होंगे। रोमन दो है का चेक रेल का अधिकतम क्लियरेंस क्रॉसिंग की नोज के सामने 45 mm होगा। खा चेक रेल का न्यूनतम क्लियरेंस क्रॉसिंग की नोज के सामने 41 mm होगा। ये नाप ट्रैक गेज 1673 mm के अनुसार पीएससी टर्नआउट के लिए हैं। तो हम जब गेज को 3 mm कम करते हैं तभी 48 से 3 माइनस करेंगे तो 45 आएगा और 44 से
तीन माइनस करेंगे तो 41 mm आएगा।
पीएससी टर्नआउट की पॉइंट एंड क्रॉसिंग की चक्रेल क्लियरेंस को स्केल से नापते हुए दिखाया गया है। ये दोनों सिरों पर और बीच के ब्लॉक पर नापते हुए दिखा रहे हैं।
रोमन तीन विंग रेल का क्लियरेंस क्रॉसिंग की नोच पर गेज 1676 स्लीपर के turnout, gauge 1673 PSC turnout के लिए का अधिकतम 48 mm, पीएससी के लिए 45 mm, खा न्यूनतम 44 दूसरे टर्नआउट के लिए और पीएससी टर्नआउट के लिए 41 mm होगा।
सीएमएस क्रॉसिंग की विंग रेल का क्लियरेंस नोज के सामने नापते हैं। ब्रॉड गेज पीएससी टर्नआउट में इसका न्यूनतम मान 41 mm और अधिकतम मान 45 mm होता है।
नंबर चार रोमन का है न्यूनतम क्लियरेंस स्विच की टो पर थ्रो ऑफ स्विच का पुराने कार एग्जिस्टिंग वर्क के लिए 95 mm होगा। खा नए कार या पुराने कार में अल्ट्रेशन करने पर ये 115 mm होगा। गा नए T W S thick web switch के लिए 160 mm होगा।
इस चित्र में मैं आपको टंग रेल और स्टॉक रेल के बीच का क्लियरेंस, जिसको थ्रो ऑफ स्विच कहते हैं, नापने का तरीका बता रहा हूँ।
नंबर पाँच, न्यूनतम radius slip point crossover turnout के कर्वेचर की 218 मीटर या 8 डिग्री होगी। नोट, विशेष परिस्थितियों में का one in eight and half BG turnout 6.4 switch length overriding के लिए 213 मीटर खा है one in eight and half के कैंची या सीजर क्रॉसिंग के लिए ये 175 मीटर होगी। नंबर छः है क्रॉसिंग का न्यूनतम कोण एंगल ऑर्डिनरी के लिए वन इन सिक्सटीन, सीआरएस के रिकमेंडेशन पर क्रॉसिंग इससे भी अधिक फ्लैट वन इन ट्वेंटी की स्वीकृत की जा सकती है। नंबर सात है डायमंड क्रॉसिंग इससे अधिक फ्लैट नहीं होना चाहिए one in eight and half, CRS के रिकमेंडेशन पर वन इन टेन तक फ्लैट स्वीकृत की जा सकती है। नंबर आठ है टंग रेल की न्यूनतम लंबाई 3660 mm तक होगी। अब इसका जो है आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ये आपके लिए बहुत ही लाभकारी है। शेड्यूल ऑफ डायमेंशन, इस स्लाइड में मैं आपको कैरिज एंड Wagon शॉर्ट में सी एन डब्ल्यू उसके पार्ट्स के शेड्यूल ऑफ डायमेंशन के बारे में बता रहा हूं।
Carriage and wagon CNW number one है, व्हील और एक्सेल। रोमन वन है, व्हील गेज अधिकतम 1602 mm, न्यूनतम है 1599 mm। नंबर दो रोमन वन है, अधिकतम डायमीटर ट्रेड पर नए कैरिज और Wagon व्हील की जो 63.5 mm व्हील गेज फेस पर नापते हैं 1092 mm। नंबर टू न्यूनतम डायमीटर ट्रेड पर नए कैरिज और Wagon व्हील की जो 63.5 व्हील गेज फेस पर नापते हैं 914 mm। नंबर थ्री है न्यूनतम प्रोजेक्शन नए टायर के फ्लैंज की जो व्हील गेज फेस से 63.5 mm दूरी पर नापते हैं 28.5 mm। नंबर फोर है अधिकतम प्रोजेक्शन पुराने घिसे टायर फ्लैंज की जो व्हील गेज फेस से 63.5 mm की दूरी पर नापते हैं 35 mm। नंबर फाइव है अधिकतम टायर के फ्लैंज की मोटाई जो व्हील गेज फेस से 13 mm पर फ्लैंज के बाहरी सतह पर नापते हैं 29.4 mm। नंबर सिक्स है न्यूनतम टायर के फ्लैंज की मोटाई जो व्हील के गेज फेस से 13 mm पर फ्लैंज के बाहरी सतह पर नापते हैं 16 mm। नंबर सेवन है टायर की न्यूनतम चौड़ाई 127 mm। नंबर एट है ट्रेड में झुकाव cant inclination of tread one in twenty, ये आउटसाइड में होता है जबकि स्लीपर में हम इनसाइड में देते हैं। इस चित्र में मैं आपको व्हील, व्हील के एक्सेल, उसके पार्ट जैसे flange, wheel dia, wheel gauge और व्हील में वन इन ट्वेंटी का जो कैंट देते हैं उसके बारे में बता रहा हूँ। फ्लोर की ऊंचाई, height of floor. Number one, खाली Wagon के फ्लोर की रेल लेवल से अधिकतम ऊंचाई 1345 mm होती है। नंबर दो, पूरे भरे फुल्ली लोडेड यात्री डिब्बे के फ्लोर की रेल लेवल से न्यूनतम ऊंचाई 1200 mm होती है। नंबर थ्री, पूरे भरे हुए फुल्ली लोडेड मालगाड़ी के फ्लोर की रेल लेवल से न्यूनतम ऊंचाई 1145 mm होती है। बफर और coupling, buffer and coupling. Number one, buffer के सेंटर से सेंटर के लिए दूरी 1956 mm होगी। नंबर दो, खाली गाड़ी के बफर या सीवीसी कपलर के सेंटर से रेल लेवल तक की अधिकतम ऊंचाई 1105 mm होगी। नंबर थ्री है पूरी भरी गाड़ी फुल्ली लोडेड के बफर या सीवीसी कपलर के सेंटर से रेल लेवल तक की न्यूनतम ऊंचाई 1030 mm होगी।
इस चित्र में बफर को एक नंबर से, दो नंबर से सीबीसी कपलर को दिखाया गया है, तीन नंबर से बफर से बफर के बीच की दूरी को और चार नंबर में बफर के सेंटर से रेल लेवल तक की हाइट को दिखाया गया है।
व्हील बेस और वाहन की लंबाई, wheel base and length of vehicle. Number one है चार पहिया वाहन का अधिकतम rigid wheel base six one double zero M M है। नंबर दो, बोगी वाले वाहन में बोगी के सेंटर से सेंटर की न्यूनतम दूरी five four double zero M M है। नंबर थ्री, बोगी वाले वाहन में बोगी के सेंटर से सेंटर की अधिकतम दूरी one four nine double zero M M है। नंबर चार का का बोगी वाले किसी ट्रक वाहन का न्यूनतम रिजिड बेस 1830 mm है। खा बोगी वाले किसी ट्रक पैसेंजर वाहन का न्यूनतम rigid wheel base 2440 mm है। नंबर पाँच, सीबीसी आब्लिक बफर सेंटर से बफर सेंटर की अधिकतम दूरी का है चार पहिया वाहन फोर व्हील्ड व्हीकल के लिए 9810 mm। खा है बोगी वाहन double two three zero zero M M होगी। एसओडी के अतिरिक्त विशेष जानकारियां। Number one, distance piece. Distance piece platform के निकटतम ट्रैक पर लगाने चाहिए। ये पुराने लकड़ी के अनुपयोगी स्लीपरों या रेल के टुकड़ों से बनाते हैं। इनकी लंबाई 1.08 से 1.10 मीटर होती है। इनको 30 मीटर के अंतराल पर लगाते हैं। इनको लगाने का उद्देश्य यह है कि प्लेटफॉर्म की कोपिंग के आगे के भाग की हॉरिजॉन्टल दूरी का अतिलंघन इन्फ्रिंजमेंट ना होने पाए। इन्हें लूप लाइन में लगाते हैं।
इस चित्र में हाई लेवल प्लेटफॉर्म पर डिस्टेंस पीस को दिखाया गया है। डिस्टेंस पीस 30 मीटर के अंतराल पर लगाए जाते हैं।
नंबर दो, हाइट गेज। विद्युतीकृत सेक्शन में ऊंचाई गेज आब्लिक हाइट गेज को समपार फाटक पर गेट पोस्ट से न्यूनतम 8 मीटर की दूरी पर दोनों तरफ लगाया जाना चाहिए। इसकी ऊंचाई रोड की सतह से हाइट गेज की निचली सतह तक 4.76 मीटर से 4.78 मीटर होती है।
इस चित्र में इलेक्ट्रीफाइड सेक्शन में लगे हाइट गेज को दिखाया गया है। हाइट गेज की गेट पोस्ट से न्यूनतम दूरी 8 मीटर रखते हैं और हाइट गेज की ऊंचाई रोड सतह से हाइट गेज की निचली सतह तक 4.76 से 4.78 मीटर रखते हैं।
मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और अगले वीडियो का इंतजार करें। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, यह आपके लिए बहुत ही लाभकारी है। मेरे वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अच्छा लगे तो कमेंट्स करें। और यदि चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगले वीडियो का इंतजार करें। धन्यवाद।